शेते जले पावक गगन समेरा पंच तत्व का बना शरेरा आज हम सब एक ग्लोबल एज में जी रहे हैं फास्ट लाइफ का जमाना है जहाँ पे हर इंसान खुद की बहतरी के लिए हर तरफ दौड रही एक भीड का हिस्सा बन चुका है अपने लाइफस्टाइल को बनाने के चक्कर में हम आज बहुत सारे लाइफस्टाइल डिजीजिस को भी नियौता दे चुके हैं चाहे बात हम पीसी ओडी की करें थाइरॉट की करें डायबेटीस की करें या डिप्रेशन की करें ये तमाम ऐसी जीवन शैली से जुड़ी हुई बिमारियां हैं जो आज घर घर दस तक दे चुकी हैं ऐसे में आज विज्ञानिक भी चकित्सा पद्धिती के अलग-अलग विकल्प रहुन रहे हैं क्योंकि हेल्थ इन्रस्ट्री लगातार बढ़ रही है और एक बड़ा बजार बनकर उपरी है हमने अक्सर सुना होगा कि इंसान मिट्टी से बना है और आखर में मिट्टी बन जाएगा कहते हैं कि प्रकृति के जिन पांच तत्वों से हमारे शरीर का निर्मान हुआ है उन्ही पांच तत्वों से हमारे शरीर से जुड़े बिमारियों का निवारन भी हो सकता है इसी सिध्धान्त पर काम करती है प्राकृतिक चकित्सा पद्धिती और साथ ही जानेंगे कि कैसे हम प्रकृती में रहकर उसके नियमों का पालन करकर अपने शरीर को स्वस्त और तंदरुस्त रख सकते हैं इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज नेचिरोपैथी के एक्सपर्ट रमेश चंद जी मौझूद है बहुत बहुत स्वागत है आपका और साथ हमारे साथ जुड़ रही है सुखदीप को जो की स्टूडन्ट है इनकी और साथ ही साथ नेचिरोपैथी को ऐस कारियर भी फ फिल्ड के एक्सपर्ट हैं तो आपसे जाना चाहूंगी कि अगर आम भाशा में से परिभाशित करना हो तो प्राकृतिक चिकित्सा ये नेचिरोपैथी आखिर है क्या नेचिरोपैथी असल जो कुदर्त ने सानू साड़ी चिकित्सा वासे साड़ी बोड़ी और्गन नो जो कुदर्त ने सिद्धे रूप देविचे सिद्धे फॉर्म देविचे सानू देते हैं उदे दोरा किती गई चिकित्सा नो ईलाज पदिती नो नेचिरोपैथी एक को बना है लेकिन जब हम प्रकृतिक चिकित्सा के जो हमारे कारेकरम में जो हमारा आज सब हेडिंग भी है कि एक पांच तत्वों से जो हमारा शरीर बना है उससे हम अपना इलाज कर सकते हैं जिन से हमारा शरीर बना है ये पांच तत्वों पहले मैं जाओंगी कि आप दर्शकों को कि कौन से हैं और किस तरीके से उसे इलाज संभव है। आपना साथा सिस्टम नो खराब कर लें वोदे का इन बैलन्स हो गया है उन्हों अज मेडिकल साइन्स हार्मोन देनानल जान दिये हर बंदे नोज तुसी देख रहे हो भी हर्मोनल प्राबलम होगी है उसे चीज नो अगे ड्वेल्प करके तुसी जे आयरुवेद देख ऊपशाओ से परवाबित हों ने फिर परवाबित हों देव हों भार्मोन गल कर रहे हैं उस नोगे अपर घल करीएक परमातमा धी है जिम्हें के तुसी देखोंगे उस परमात्मानों कुछ जिनिके तिन अखरां देपिछ सीमत करता गॉड जी ओडी जुनरेट ऑपरेट ते डिस्ट्रॉइ क्योंके पैदा करने वाड़ा पालना करने वाड़ा ते खतम करने वाड़ा चिदो उने पालना करनी है साड़ी तलग जानकारी देना जोड़ना नेचर ने जो देता है सानुम उसे रूप देविच सानुम मिले है चले आपके बास मैं उससे जुड़े तमाम सवालों की भी हम जवाब जाने कोशिश करेंगे लेकिन सुदीब मैं आप से जाना चाहूंगी कि आप बिलकुल यंग हैं और आप जाने करीर भी फॉलो कर रही है यह बहुत अच्छी बात है लेकिन मेरे सवाल यह है कि जो आजकल के जो यंग्स्टर्स हैं आगर युवा पीडी की बात करें तो उनका जो रुजहान है वो दूसरे मेडिकल साइंसे में होता है हर कोई डॉक्टर बनना चाहता है लेकिन ने सबस्ट है ने जो यह जो था सब्सक्राइब बड़े बात कि तो क्यों नी हुआ है गा कि जो आजकल गोट पेशन्स नाम दी कोई चीज नहीं है कि उन्हान चाहिधा कि इंस्ट रिफ वे बट कैने इसे टाइंस्ट पहने लीए ड़कर चीवर यह आजकर भी अर्षाक्टर कि यह साधी बाटी देविच जिमैं पहला मैं गल करी कि दियु शेठी जावा, सब्सक्राइब कर दियु पहला थे लेख जा इनल अंदर फ्ल्यूड ने तुखना शुरू शुरू हो जबना शुरू हो जन्य हुआ उस्तोर तुसी देखंगे और्थाइटस वाले पेशने आम पॉस्टर शुरू हो जन्द है उस तो बाद थो नू दर्द ज़ने के इनने के दर्द तो तुनू चलना पेंदा इननी के तुसी आपने आपनों इनना को देच गरशित कर पाने हो पर थो नू अहलाज नहीं लबदा फिर आम तो देखोंगे तुसी मेडिकल साइंस ने जमें कुछ टाइम बाद थोड़ा आरे फेक्टर है वो बिल्कुल ठीक हो जन्द है गठी दी प्रॉब्लम लाइफ टाइम ली थोड़ी बाडी जो खत्म हो जन्द है जी आपसे मैं ये भी जाना चाहूंगी जैसे कि सुकदीप ने बताया कि पहले उन्होंने मेडिकल साइंस की तरफ रुक किया था लेकिन जब उन्होंने प्राक्टिकली देखा कि नेचरोपैति से उनके फादर साब को अराम मिल रहा है तो उन्होंने इस तरफ आपना रोजहान किया लेकिन जब हम बात ऐलोपैथी की ना करके हम दूसरी साइंस की करते हैं रमेश जी तो अपने दोरह त्यार किती है हो जा मैडिसन दिडिया दोजने ओ यह ऐलोपैथी है हो मैं तुसी के लोबी शाटिया भी को से कंटेंट्स थे खाड़के ओंदाए ति जे तुसी आयरुवेदे गल कर दे हो जिमें आज कुश परड़क्ट एथे तुसी देख रहे हो कुश पर विछ फॉर्म दे बिच यूज करांगी इन डेचर नेचर दा जिता हो है प्रड़क्ट कुदर्थी चकित सा अगवांद है जो कुदर्थ ने सानु जो दिता है जे कर अशी जम्याज तुसी गल करें तुसी आज बोलें अशी हाट प्रवल्म थे आज हाट दी लोकानू अने का तुसी एटी परसेंट लोग मेडिकल साइंस के दिये भी लोकानू हाट दी प्रवल्म होनी सुरू होगी है उदे वास्ते किचन दे बिची सानु हर पॉर्डक्ट सब्सक्राइब को जानकरी दे सके प्राकृतिक चिकित्सा के बारे में हम जल्दी से जल्दी सवालों को इसमें शामिल करने कोशिश करेंगे अब जैसे कि जीवन शेली से जुड़ी हुई बिमारियां आजकल बहुत जादा फैल कि हर घर में आज जो है कही ना कहीं कोई ना कोई लाइस्टाइल डिजीज जो है दस तक दे चुकी है सबसे पहले अगर हम बात करें जैसे पी-सी-ओ-डी है जो महिलाओं को खासकर जो महिलाएं उससे ग्रसित हैं बहुत जादा उसमें प्रॉप्लम हो रही है अगर हम देजिए हार्मोनल डिडियां ओही वात पे तकाफ देजिए फाइब एलिमेंट्स दे बिगडन दे कारण सर्वे पी-सी-ओ-डी हर्मोनल प्रॉब्लम है जी मेडिकली देखी लग पक एग प्रॉब्लम में तुसी नेचर देना जितिया हूं जा वस्तुवा देना जोड़ जानबर जी पाया जानदे है उन्हों आयरोवेज या सदी कुदर्ती चिकित्सा दे बिच गव मा कहके बोले जानदे है उदा यूरिन है उतो बैटर हो दी कोई दवाई PCOD वास्ते हार्मोनल प्रॉब्लम वास्ते कोई है नहीं लग पक टूक मंथ हो देजिए डिस्टिल कि प्रॉब्लम ने हार्मोनल प्रॉब्लम ने हंडेड वन परसेंट क्यों करते है तो वैसे मैं अपने दर्शकों के लिए प्ताना चाहूंगी जो आप काउ यूरीन की बात कर रहे हैं उसका इंटेक कैसे करना है मतलब किस तरी किसे वाटर अच्छा जी डिस्टिल किता है मैं अच्छा अपने गल्क सुरू किती सी फाइव एलिमेंट्स दी ओ फाइव एलिमेंट्स नों कम्प्लीट करन वास्ते ठीक रखन वास्ते देशी काउ तो यूरीन तो बैटर कोई द्वाई होई नहीं सकती है ना हजे तक किसे मेडिकल साइंस ने ना आयरुवेद ने या होर इंडिया अज तुसी देखने ने का इलाज पदिती ने उनना दे विचे इस तो बैटर मेडिसना थे तियार नहीं हुए शाइद ना भी हो भी आपके कहने का मतलब है कि अगर मुसका इंटेक दो मिने तक लगातार करते हैं तो पहले से उसमें बहतरी होगी कि वह जड़ से खतम की जा सकती है बिमारी में असल चलिटाओ काव यूरिन साड़ी बॉडी दे विचे साड़ी जडी डी टॉक्स करन वास्ती यूज करे हैं यह क्या अज तुसी देखोंगे तुसी हवा दी गल करी सी वायू दी गल करी सी ओ भी दूशी तो चुकी है पारी भी दूशी त हर चीज़ साड़ी दूशी तो हो चुकी है उदे बिचे टॉक्षन इनने के गंदगी आ चुकी है उसे दी बदाल तसासिया नेका प्यानक बमारियां दे दौर चो गुजर रहे हैं इसके लावा भी क्या कोई आशधी आप देते हैं पीसी ओडी के लिए मतलब इसके अलावा वास्ते होर बहुत काफी कुछ है जिमें उसे जिमें चाहूंगी सुकदीब आप थोड़ा सा उपर करके दिखाएं ताकि मारे दर्शक भी इसे देख पाएं आप तुषी देख रहे हूं आम तोरते हर बंदे नू पता है कर त्रीफ्ला कर यूज कर रहा है जाना साड़े हर्मोन नू ठीक रखन वास्ते त्री दोश नू खतम कर वास्ते त्रीफ्ला तेनी चिज्जानू मिलके कर डिडिय परड़क्ट बन दा है जिमें हर्ड मैडम देख चने ते आमला ते भीडा फ़ीडा और बहेडा जिद्स में कर देख अधिसाड़ी पेशनस दी गल करें सी जड़ परधनेघ साटी पछर वासट सलनू लगदा भी बहुत होगय जिमें एक पंजाबी दे विचिक में हम गल करी जांदी है वी ओले दा खादा थे स्याने दा क्या है लिड़ा कहने बाच पता जला है उही गल है भी जीड़ा ए चीज नो यूज करांगे सानुए त्री धोश दी प्रॉब्लम जा साड़े फाइव ऐलिमेंट्स दी प्रॉब्लम एक काव यूरीन की जापने टेक की बार किया है इसी से जुड़ा हुई एक और हम कहेंगे लाइफस्ट्राइल डिजीज कहें या प्रॉब्लम कहें सलस्या कहें थायरॉइड जो है आजकल बहुत जादा देखा जाता है उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे उसका कारण क् इस तरीके से नैचिरोपैथी के जरीए हम इसको खत्म कर सकते हैं पहला तब गल कल क्लियर करना है थे असल चे थायरेड है की है एक पंबल पुसा पाया हुए साड़े समाज देवे जड़ी आलाज दिया बीदी दिया ने उन्हानने सानों पता नहीं लगना दिता भी असल है कि है इते हैं शाड़े सिस्टम लगा है पर मातमा बलो लाया हुए है उन्हों थायरेड ग्लाइन केलो उन्हों मेटाबॉलिजम ग्लाइन केलो जड़ा मार जो मर जी तुसी बोल सकते हूं असल वर्क हों देश लाइबा चड़ना साड़ी खान दी जड़ी जो आसी अचन कि रियावास्ते है जे ओ वो लौड नालो काठ बन ता भी प्रोबलम होगी लोड बन जड़ बन जड़ें ता भी प्रवलम होगी उसे चीजनू जड़ी थायरेड ग्लेंड ज़नी के बोले जनुदो तुसी योगा देविच एक पार्ट योगा दा जिनू उझाय प् इसे विच्छो अपनी साउंड होगी उसनों गले दे विच रगड के बार मॉव करना जी मैं इस चो तुनों खांसी भी आ सागदिया इस करके थोड़ा स्लो करो ते खांसी आवे ता कोई चक्कर नी ए हो सागदा थोड़ा शुरू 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 रवात चो हुंदा है और कोई ध्यानकने की जुरूत है कि दिन में करना है कभी हम कर सकते हैं कितनी बार करने की जुरूत है स्टार्टिंग में že दो तुसी यूंप जिन्दगी दे विच अपनी लाइफ स्टायल दे पीच लेकर लेकर आने हूँ टूरू फास्टिंग दे बिच नब खाली पेड कर चम काना जो सब्सक्राइब कर दो साड़ी मैंतल हमें टीक हो जूंगी मैं ती जाने खाने दा डिस्टर हो जाना जाना उदे बिच चहे तुसी जंक फूड फूड फास्ट फूड पीजा वर्गर कोल डिंग होर उसाड़ा सिस्टम नहीं बने बने आप परमातमने सानु शिस्टम नहीं दिता है उन्हों पचान वास दे उस तो बाद सबाद इससे जादा भी जो कॉमन बिमारी मैं कहूं विश्व भर में जो फैली होई है वो मधु में की है डाइबटीज की है पहले तो मैं जाना चाहूंगी कि डाइबटीज होने का कारण क्या है और उसमें नेचरोपैति के जरीए हम उसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं सब तो बड़ा कारण है अज मैं तुसी आज साड़ा तुसी देख रहे हूं लगपग ड़ली एचो दी वर्डिंग दे मताबक 60 तो लेके 70 परसेंट लोका जो इस प्रॉब्लम देना जूज रेने लड़ रेने सब तो बड़ा कारण है साड़े खाने देविच साड़े फिर पेनकरेंव लगया पर मातमा ने लाया है यह श्यूलिन चड़न वास्ते यह उस जवाब देतां है यह श्यूलिन चड़ना बंद करनां हिक जह आप इंसून नी बढ़ंगी इन आख खाणा सभड़े लोगए और तु और भाद्विच यह तु बचन वास्ते कून ना यह प्रॉबलम साड़े लाइफ टाइल दे बिच साड़े परवार दे विच साड़े आवे उधे वास्ते तुसी आम तॉर्ते मैं जिड़े अकसर बोलदा हुना हर थान उपर चीनी नू साड़े किचन दे विच वहर कड़के उधे थान उपर जिमें गुड या शकर निटा यूज होगा आँ आड़ी साइंस परवार दे बिच पेरेंट्स नू साड़े स्याने नू शूगर दी प्रॉबलम है जेकर ऊस केचन दे विच रोज जानना एक गुड या शकर दी यूज होगा अपने दर्शकों के लिए जानना चाहेंगे रमेश जी कि हम और गैनिक गुड जगरा बात कर रहे हैं इससे आपका क्या अतात पर रहे हैं मतलब जो घर में या जो मार्केट में मिलता है वो अगर गुड आज तुसी मार्केट दे विच देख रहे हो लाग पाग गुड य खराब होंदा है तुसी आपने बहुत सिस्टम लगे होने कलाडियां लगिया हूं जाने साथे समाज दे विचे जो त्यार कर रहे हैं उथे जाके आप चिज़ां त्यार करा हो लेकिन काम भूखता कैसे इस पता कर सकता है कि उसमें चीनी है कि नहीं है उसे पहचानेंगे क गुड तो बैटर कोई द्वाईनी है रुजानना तुसी अपने खाने तो बाद मौर्णिंग टाइम ते इवनिंग टाइम खाने दसक गराम गुड दी डढ़िया चूज के खाऊंगे ता थोड़े जड़न अलोपा थोड़े नू जड़ा पाद थोड़े नू जड़ा पा जिन्दगी थोड़ा रिड़ा तुसी देख रहे हो फैटी लीवर है लीवर दे ओटी पीटी बदे होए या हो रिडिया प्रॉबलम ने उनना था संबना नी थुरू करना पगवा सिर्फ गुड खान कर गी तुसी जिन्दगी अपनी जीवन शैली दे विच गुड नू य पैन करया जी भी स्टॉंग होगे ऊपना थोड़ा जीड़ा फीजिकली भी फेट होगे ऊपना थोड़ा चलो बात हो गई कि बेमारियों की या फिर जो लोग इससे ग्रसित हैं इस जानकारी से लेकिन जो आज के छोटे बच्चे हैं या जिनको जो प्रिकॉश्णरी जो स् इस्ट्राइल में क्या कुछ बदलाव लाया जाए कि आपकी इम्मिनुटी जो है शरीड की जादा से जादा बच्चों में भी और बड़ों में भी बड़े नेचर ने सामने बहुत बढ़िया प्रड़क्ट देता है जिन्नों आम तुलसी दिना जान दे हैं तुलसी तो तुलसी नू दुद्ध दे जाने सब्सक्राइब करने बड़े जाना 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 है जून जीडे बंदी दा इम्मिनुटी वीक होगी जिकर बमारी पन्याफ उट दूरी ते नंगरी है जाननों जरूर के लोगी जदो इम्मिन सिस्ट्टम इसका जो सेवन है वो सुभे करन तुलसी नू दुद्द दे विच नियूज करों के लिए उदे बात विच पानी बढ़ाने की हमारे पास बहुत का में जादा से जादा हमने सवाल लेने हैं रमेज जी आप सब ये जाना चाहूंगी कि जब हम बात कैंसर जैसे बिमारी पी करते हैं जो कहते हैं कि ला इलाज बिमारी है और आज हम देखेंगे कि देश भर में इसके जो केसेज हैं वो लगाता और उसमें बढ़ोतरी हो रही है तो कैंसर में अगर हम कहें हम इसके कारणों पे ना जाते हुए सीधा हम अगर हम बात करें कि नैचरोपैथी में क्या कुछ इलाज संभव है कै जृरी है इंसाननों केंसर होन था कारण पता होना चाहिए और क्यों रिजन की है शिदो साथी बॉड़ी दे बिच लोड़ जयादा गंदगी टॉक्षन रिजन पाँड़ीव हो जापाइज हो नो नो बृड़ी दे जादा गंदगी पर जंदी है व्यंसानना गंदकी पर तो चार चार तो आठ तो सोड़ा एमें एक फोड़ी दा रूप चार निकाल थे ज़िए उसे उनु क्लीन कर नवास्ते बॉडी नुँ साफ कर नवास्ते ओडी ऑरगन जिथे प्राबलम लगी हुए है उनु क्योर कर नवास्ते में पहला भी गल कर के भट यहां तिसी काउ द तो बैटर साड़ी बॉडी नो कोई चीज डीटॉक्स करी नी पाऊगी साड़ी और उर्गन जिढे जिथे तक जिथे तक हो साड़ी टॉक्षन दे कारन ऑक्सीजन नहीं पहुंच पार रिए उनु क्लीन करन वास्ते उस काउ यूरेन तो बैटर कोई द्वाई है नियी है शुकदीप में आपसे जाना चाहूंगी उससे बाद हम आखरी सवाल लेंगे कि आपको क्या कुछ बदलाव अपने जीवन शैली में किया है और आपको रगता है कि हर किसी को ये करना चाहिए चाहे सुबह उटके तुलसी लेना हो या अपने व्यायाम करना हो चूटी- ये बेल हो ये खाली पेटी ये सुबह मतलगी एदा एक 10 ग्राम दा पीस लेलो चोटा उसनो एक गलास पाणी चूब आपके तुलसी दे या पत्ते पालो ये इसनो तुसी रोज पीन लाओ जाओंगे तो उन्हों अलरजी दी बिल्कुल प्राब्लम नहीं आओगी तादे सब्सक्राइब करें ये बड़ा दुर्भागी की बात है कि आज जो प्रकृती है उसको इतना बड़ा खत्रा मनरा रहा है जिसके लिए वर्ल्ड लेबर पर क्लाइमेट चेंज की जो है मीटिंग्स भी हो रही है लगातार और ऐसे में प्रकृती की चीजे लेना ही अपने आपने एक चुनौती पूर्ण हमाले थाबित हो रहा है लेकिन कहीं न कहीं उसको शुद रूप में ले कर सकते हैं बहुत सारे नुस्के दिया जाते हैं लोग उनको मैं कहूंगे कि ब्लाइनली फॉलो भी कर रहे हैं वो कितना घातक है या कितने सही है आम तोरते तुसी देखोंगे हर पदिती ते विचे हर थाने उपर चेह हो दे आतम दा बिशाय चेह हो नैचरो पैथिदा मे अज तुसी शोशल मीडिया दी गल कर रहे हैं या होर काफी कि अज स्टेशन ने बढ़े हो जिते दस्किया जारी है ने सानु खान वास्ते ए हो गयता है लेलो ए हो गयता हो खार लो आज तुसी देखोंगे आम तौरते जेक कर दे बिच आठ बंदे ने उनना चो एक बंद प्रश्ण है किड़ी चीज कदो खानी है कदो नहीं खानी है कदो किदे नखा सकते हो किदे टाइम चला है सकते हो हैं वहर चीज दीक अलग-ग हो है रेशोज ने ओ दियां अक्सेस रूपने बिच खा दी हुई चीज भी खराब करूगी किसे होर गल्थ कॉम्बीनेशन कव बादी होई चीज ओभी खराब करूगी सो जिमें अज शोशल मीडिय दे उपर शूगर वास्ते कैंसर वास्ते अलर्जी वास्ते ब्राउंकाइटस वास्ते अस्तमे वास्ते अने का विदिया दसीया जा रहे हैं जो मैं बेहंती करना अपने शुरोत्या नूँ अज इनसान न इननिक बुद्धी उस परमात्मा मनों देती गई है उस बुद्धी नूँ थोड़ा जा आप यूज करके वर्तों मिच लेके आके हर बंदे नूँ पता भी मेरे वास्ते केड़ी चीज चंगी है केड़ी चीज मढ़ी है सो शोशल मीडिया ते उपर चल रहे है जड़ा जो कारिकरम में आने के लिए और इतनी महतुपून जानकारी जो है प्रकृतिक चिकित्सा के बारे में हमसे लेने के लिए तो हमसे यही गुजारिश करेंगे दर्शकों से भी कि ब्लाइंडली जो है सोशल मीडिया में जो भी चीज़ें बताई गही है उन्हें फॉलो ना करें और प्रकृति से अगर आप नैचरल फॉर्म में कोई चीज ले सकते हैं और ठीक हो सकते हैं तो उससे बहतर और कुछ नहीं हो सकता यह शरीर आपका मंदिर है उसका ध्यान भी आप ही रख सकते हैं बहुत-बहुत शुक्रिया आज के लिए बस इतना ही नमस्कार गगन समेरा पंच तत्व का बना शरेरा झाल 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 झाल